अभी एक Block Deal लगी है करीब 10 लाख शेयरों की। आ, ये 57 58 के आसपास की डील है। आ, एक बार संतोष आप चेक करेंगे पीएनबी ये दो तीन दिन का जो तेज़ी आई थी इस ब्लॉक के बाद रुक तो नहीं जाएगी ये?
यस PNB के स्ट्रक्चर की बात करें तो ओवरऑल बुलिश है स्टॉक अभी इमीडिएटली अपने 10 दिन के मूविंग एवरेज को होल्ड कर रहा है और जो इसका 20 दिन का मूविंग एवरेज आ रहा है वो अराउंड छप्पन रुपए के आसपास आ रहा है। तो मेरे हिसाब से सत्तावन से छप्पन रुपए एक अच्छा बेस है। अगर यहाँ से बाउंस बैक करता है तो बहुत अच्छी फेवरेबल रिस्क रिवॉर्ड अपॉर्चुनिटी है। तो छप्पन रुपए के स्टॉप लॉस से इसमें बाई किया जा सकता है, क्योंकि अगर स्टॉक आपका अट्ठावन रुपये के ऊपर ट्रेड करने लगेगा तो शायद वापस से हमको इसमें बासठ रुपये से लेकर चौंसठ रुपये तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। लेकिन आप स्टॉप लॉस जरूर लगा के रखिएगा फिफ्टी सिक्स, क्योंकि उसके नीचे जाता है तो फिर शायद प्रॉफिट बुकिंग का कैंडिडेट बन सकता है।
हम्म। सर एक आपने आज शेयर दिया था हिंडाल्को, मैं कॉपर वाला शेयर हिंदुस्तान कॉपर खरीदूँ, थोड़ा चला भी हुआ है बट अभी भी काफ़ी तेज़ है, या फिर एल्यूमिनियम से जुड़ी हुई कंपनी हिंडाल्को खरीदूँ जो आपकी भी कॉल है और करीब दो परसेंट ऊपर है। चॉइस करना मुश्किल है कि एल्यूमिनियम ले कि कॉपर ले या फिर दोनों ही ले ले। संतोष सर आपको ही बताना है ये।
मैं दोनों पे ही काफ़ी बुलिश व्यू है। हिंडाल्को ने इतना परफॉर्म नहीं किया था, इसलिए आज इसमें मोमेंटम देखने को मिल रहा है अच्छा खासा। हिंदू कॉपर ऑलरेडी चल चुका है, लेकिन अभी भी स्ट्रक्चर बुलिश है और ग्लोबली आप देखें तो कॉपर के प्राइसेस में एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल रहा है, तो शायद उसका एक रब ऑफ इफेक्ट देखने को मिलेगा। और इसमें क्योंकि अभी जो स्ट्रक्चर, टेक्निकल स्ट्रक्चर का जो टारगेट आ रहा है हिंदू कॉपर का, वो एक सौ छियालीस रुपये तक का आ रहा है, तो अभी भी पंद्रह से सोलह रुपये की अपसाइड लगती है इस स्टॉक में। तो यहाँ पर भी करेंट लेवल पर भी पोजीशन बनाई जा सकती है। अगर पोजीशन बनाते हैं तो आपका स्टॉप लॉस एक सौ छब्बीस रुपये का रहेगा। तो दोनों ही काउंटर पर बुलिश व्यू है। ओवरऑल मेटल सेक्टर आउट परफॉर्म करते नजर आ रहा है और शायद आज sector of the day metal ही हो सकता है।
राइट कुश, अपना पुराना डिस्कशन किया हुआ स्टॉक तीन सौ रुपए पे आ गया, Triveni turbine. Capital good stock जो mid tier capital good stocks है वहां पे बहुत कॉन्सेंट्रेटेड बाइंग हो रही है, इसीलिए मैं जेटीएल भी लेके आया था। त्रिवेणी टर्बाइन भी देखिए तीन सौ रुपए के आसपास इस समय आ गया है। कुश, यहां से क्या लगता है आपको, किस लेवल्स तक के लिए खेल सकते हैं?
देखिए, मीडियम टर्म ट्रेंड तो इसका बहुत ही शार्पली यू नो पॉजिटिव हुआ है, बट वॉल्यूम्स जो है ये थोड़े से कूल ऑफ होते हुए दिख रहे हैं। तो हो सकता है कि जो इसका प्रीवियस रेजिस्टेंस जोन है विच इज अराउंड 310, इसके आसपास थोड़ी सी इसको मशक्कत करनी पड़े यू नो उसको क्रॉस करने के लिए। तो फ्रेश एंट्री तो मैं यहाँ पे नहीं सजेस्ट करूंगा। एग्जिस्टिंग पोजीशन हो तो आप बिल्कुल 310 के टारगेट के लिए होल्ड करें। फ्रेश एंट्री मैं कहूंगा 310 का जो ये रेजिस्टेंस जोन है एक बार टेकआउट करता है फिर आप यू नो इसमें एंट्री करें। Once this is taken out I wouldn't rule out a move until 335, ये जो लेवल्स हैं यहाँ तक स्टॉक uh, बिल्कुल जाने का दम रखता है। तो uh, 310 फ्रेश एंट्री उसके ऊपर करेंगे, एग्जिस्टिंग पोजीशन बिल्कुल होल्ड करके चले।
डेल्टा कॉर्प को लेके आइए, <clears throat> डिम्पी का पसंदीदा स्टॉक है वो। पता नहीं वो कौन से एंड को ज़्यादा पसंद करते हैं, उनके ऑनलाइन गेमिंग को या उनका गोवा वाले बिजनेस को या दमन वाले बिजनेस को। डिम्पी, आपका पसंदीदा साइड कौन सा है?
नहीं, गोवा वाला ही है सर, अभी दमन तो पूरी तरह से डेवलप नहीं हुआ।
Delhi to Goa <clears throat> direct flight है वैसे, आपको बता दूं मैं, और फुल चौको ब्लॉक रहती है, बता रहे थे मुझे कुछ एयरलाइन वाले।